साल 2023 के पहले विधानसभा चुनाव में आज त्रिपुरा में बम्पर वोटिंग हो रही है। त्रिपुरा की 60 सीटों पर पिछले पांच घंटे से वोटिंग जारी है। अब तक 33 परसेंट से भी ज्यादा वोट पड़ चुके हैं। सबसे ज्यादा वोटिंग वेस्ट त्रिपुरा जिले में हुई है, जहां अब तक तकरीबन चौंतीस फीसदी से भी ज्यादा वोटिंग हो चुकी है। टाउन बारडोर वाली विधानसभा सीट पर सबसे ज्यादा अब तक उनतालीस प्रतिशत प्रतिशत वोट पड़ चुके हैं। त्रिपुरा विधानसभा चुनाव में इस बार त्रिकोणीय मुकाबला है। BJP के सामने अपनी सत्ता बचाने की चुनौती है। त्रिपुरा में इस बार टिपरा मोथा पार्टी नाम का भी एक नया दल चुनावी मैदान में है, जो आदिवासी वोट को टारगेट कर रहा है। और आदिवासी इलाकों में दोनों पार्टियों ने जो गठबंधन किया है, उसके लिए ये पार्टी बड़ी चुनौती बनी हुई है। त्रिपुरा में सुबह सात बजे से ही पोलिंग बूथ पर लंबी लंबी कतारें देखने को मिल रही हैं। त्रिपुरा में आज शाम पांच बजे तक वोट डाले जाएंगे और जीत हार का फैसला दो मार्च को होगा। तो अलग अलग तस्वीरें आप देख रहे हैं जहां पर पूर्व सीएम ने वोट डाला। इसके साथ साथ माणिक साहा जो BJP के मौजूदा त्रिपुरा के मुख्यमंत्री हैं,
ffreedom app से सीखकर आपने पेपर प्लेट का उत्पादन शुरू किया है। अगर ऐसा है तो आप अपने पेपर प्लेट्स को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
वो इस वक्त प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वो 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 भी वहां पर वोट डालने के लिए पहुंचे हैं। तो अभी फिलहाल यहां पर त्रिपुरा में जिस तरीके से लगातार वोटिंग परसेंटेज काफी ज्यादा बढ़ रहा है, वो जाहिर तौर पर एक बड़ा उदाहरण है कि उनतालीस प्रतिशत वोट अब तक पड़ चुका है। तो बड़ी खबर त्रिपुरा से हम आपको बता रहे हैं कि अब तक आपको लेटेस्ट वोटिंग का परसेंटेज भी हम आपको बता देते हैं कि कहां कहां कितने वोट पड़े हैं। हम आपको सबसे पहले बताते हैं कि त्रिपुरा में टाउन बारडोवाली ये वो क्षेत्र है जहां पर सबसे ज्यादा वोटिंग यानी कि उनतालीस प्रतिशत वोट हुए हैं। वहीं इसके साथ साथ बाकी जगहों पर भी आपको बताते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर वोटिंग परसेंटेज काफी ज्यादा बढ़ता जा रहा है। सुबह सात बजे से यहाँ पर मतदान शुरू हुआ है और पांच बजे तक ये मतदान चलेगा। टाकरजाला वो इलाका है जहां पर तैंतीस प्रतिशत मतदान हुआ है त्रिपुरा में। तो तैंतीस प्रतिशत मतदान काफी ज्यादा हाई है, यानी कि बारह बजे तक ये मतदान की जो प्रतिशत है वो आपको बता रहे हैं। सूर्यमणि नगर में तैंतीस प्रतिशत मतदान हुआ है। इसके साथ साथ सूरमा वो इलाका है जहां पर पैंतीस प्रतिशत मतदान हुआ है। तो त्रिपुरा में काफी हाई वोटिंग परसेंटेज देखा जा रहा है। सिमना इलाके में छत्तीस प्रतिशत वोट अब तक डाले जा चुके हैं। टाउन बॉर्डर वाली ये वो इलाका है जहां पर सबसे ज्यादा उनतालीस प्रतिशत वोट है। टाकरजाला में तैंतीस प्रतिशत वोट डाले जा चुके हैं। इसके साथ साथ सूर्यमणि नगर तैंतीस प्रतिशत, टाउन बॉर्डर वाली वो सबसे वो बड़ा इलाका है जहां पर उनतालीस प्रतिशत वोट डाले गए हैं। सांतिर बाजार में छत्तीस प्रतिशत मतदान अब तक हो चुका है। रामनगर में बत्तीस प्रतिशत मतदान अब तक हो चुका है। राजनगर वो इलाका है जहां पर बत्तीस प्रतिशत अब तक वोटिंग हो चुकी है। इसके साथ साथ कई ऐसे इलाके हैं सब इलाकों में जहां पर तीस प्रतिशत से भी ज्यादा वोटिंग परसेंटेज देखने को मिल रहा है। सबरूम में इकतीस प्रतिशत वोट डाले जा चुके हैं। रायमा वैली में चौंतीस प्रतिशत मतदान हो चुका है। तो त्रिपुरा में वोटिंग परसेंटेज काफी ज्यादा देखने को मिल रहा है। ज्यादा से ज्यादा लोग घरों से बाहर निकल रहे हैं, वोट डालने के लिए। वहीं त्रिपुरा के चुनाव में सबसे बड़ा फैक्टर है आदिवासी वोटर। 60 में से 20 सीटें ऐसी हैं जो आदिवासियों के लिए रिजर्व की गई हैं। इन इलाकों में BJP को टिपरा मोथा जो नई पार्टी बनी है वो काफी कड़ी चुनौती दे रही है। दोनों ही दल आदिवासी वोट बैंक पर अपनी पकड़ के दावे कर रहे हैं, यानी कि BJP जो आईपीएफटी के साथ मिलकर इस बार मैदान में है, पिछली चुनाव में वो भी इस बार आदिवासी वोट बैंक को अपना बड़ा वोट बैंक मान रही है, लेकिन टिपरा मोथा एक बड़ी पार्टी है जो कि BJP और Congress के गठबंधन को टक्कर दे रही है।
प्रधानमंत्री रहेंगे और हमेशा ट्राइबल एरिया के लिए वो हमेशा सोचते रहते हैं। त्रिपुरा में पांच ट्राइबल लीडर्स को, लीजेंड को अभी पद्मश्री दिया हुआ है। यहाँ ट्राइबल महाराजा जो थे, इनका नाम से एयरपोर्ट हम लोग प्रधानमंत्री जी यहाँ आके इनोग्रेट किया, जरूर देखे होंगे कितना अच्छा एयरपोर्ट है, और वीर विक्रम किशोर माणिक्य बहादुर के नाम से दिया है। फिर आप देखिए यहाँ पर हम लोग का उनका गरिया पूजा हुआ, गरिया पूजा को हम लोग दो दिन छुट्टी हम लोग डिक्लेयर के pre matric post matric tribal लोगों का जो स्टूडेंट्स उनको जो स्टाइपेंड उसको भी बढ़ती की है।
BJP से एक आशा थी,
ffreedom app से सीखकर आपने पेपर प्लेट का उत्पादन शुरू किया है। अगर ऐसा है तो आप अपने पेपर प्लेट्स को एक करोड़ ffreedom app के जो ग्राहक हैं उन्हें बिना किसी खर्चे के आप उसे बेच सकते हैं।
हमें लगा था कि BJP कुछ हमारे लिए करेगी, हमारे जनजातियों के लिए करेगी, लेकिन उनको एक ही बात कहना, हमने द्रौपदी मुर्मू को प्रेसिडेंट बना दिया तो अब देखो हम आपको कितना प्यार करते हैं। तो यही चीज़ इंदिरा गांधी ने कहा था। मैंने ज्ञानी जैल सिंह को, सिख को एक राष्ट्रपति बना दिया है तो आप अब खुश हो जाओ। या वाजपेयी जी ने कहा था देखो मुसलमान को बनाया है तो आप खुश हो जाओ। एक व्यक्ति को मुकाम देकर आप पूरा कम्युनिटी का उदाहरण नहीं कर सकते। मानिक शाह ने एक रैली भी ट्राइबल एरिया में नहीं किया इस इलेक्शन में। ये बताता है कि उनका क्या पॉपुलैरिटी है। मानिक शाह से ज़्यादा पॉपुलर, मैं आज एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देता हूँ, मानिक शाह से ज़्यादा पॉपुलर ट्राइबल एरिया में बिप्लब कुमार देव जी थे। अगर वो आज रहते तो ट्राइबल एरिया में तभी भी कुछ BJP का प्रभाव बनता, लेकिन वो नहीं है, मानिक शाह जी हैं। मानिक शाह जी ने एक बार भी ट्राइबल एरिया में कैंपेन नहीं किया।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।